Hello guys, stock market news for earn में आप सभी का स्वागत है। आज है एट्थ ऑफ दिसंबर, बात करेंगे Yes Bank के बारे में। तो दोस्तों Yes Bank में आज की तारीख में 10% के लगभग हमने तेजी देखी। दोस्तों Yes Bank के Price में आग लग चुकी है, जिसको मैंने आपको काफी समय पहले भी बताया था दोस्तों। तो यहाँ ऐसा क्या हुआ जिसके कारण Yes Bank जो है वो एक मिड कैप से अब Large-Cap में भी आने वाला है। दोस्तों इस तरीके की न्यूज मार्केट में आ चुकी हैं, उससे पहले भी काफी सारी इंटरेस्टिंग न्यूज आई हैं। दोस्तों आप लोगों ने अगर Yes Bank में पोजीशन ले रखी है, उसको होल्ड किया हुआ है, तो दोस्तों यहां मैं आपको बताना चाहूंगा कि अब तो आपको यकीन हो चला होगा कि Yes Bank जो है वो डेफिनेटली एक लॉन्ग टर्म का स्टॉक है और ये आने वाले समय में आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स देगा। डेफिनेटली लोगों के पास यहां पर पोजीशंस भी हैं और काफी लार्ज क्वांटिटीज हैं। तो दोस्तों अगर हम आज की तारीख की ही बात करते हैं तो यहां मैं आपको बताना चाहूंगा, चूंकि क्लोजिंग हो चुकी है और दोस्तों क्लोजिंग जो है वो तकरीबन किस तरीके की कैंडल से हुई है वो भी मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि तकरीबन अभी भी जो क्वांटिटी पेंडिंग है बाइंग में वो तकरीबन 1 करोड़ 19 लाख से ज्यादा है। तो दोस्तों आप खुद ही समझ सकते हैं यहां पर सिचुएशन किस तरीके की है। 56 करोड़ से ज्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई है, 20 करोड़ से ज्यादा डिलीवर होती हुई दिखाई पड़ रही है। यानी कि दोस्तों ओवरऑल ट्रेड का 35% से ज्यादा आज की तारीख में डिलीवर हुआ है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों यहां पर क्वांटिटी जो कि 20 करोड़ से भी ज्यादा है। अब दोस्तों यहां पर अगर टेक्निकल चार्ट पर जाकर देखते हैं तो दोस्तों यहां पर कोई मामूली कैंडल नहीं बनी है, ये मारूबोजू कैंडल है दोस्तों। यहां पर अगर सीधे तौर पर कभी भी ऐसी कैंडल बनती है तो यहां पर आप आंख बंद करके दोस्तों सौदा डाल सकते हैं, आपको दोस्तों यहां पर तेजी ही देखने के लिए मिलेगी। दोस्तों जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि यहां पर अगर आप वेट कर रहे हैं तो डेफिनेटली गलती कर रहे हैं। जिन लोगों ने दोस्तों यहां पर भी कोशिश की होगी पोजीशन लेने की, डेफिनेटली आज की तारीख में उनके हाथ में गजब की तेजी लग चुकी है। दोस्तों यहां पर टारगेट जो मैंने आपको पहले भी बताया था वो एक बार फिर से बता देता हूं। दोस्तों पहला टारगेट अट्ठारह रुपए का है, दूसरा टारगेट जो है दोस्तों वो चौबीस रुपए का है। दोस्तों स्टॉक पूरी तरीके से अब ट्रेंड में जा चुका है, पिछहत्तर को क्रॉस कर चुका है। अगर यहां पे हल्की सी दोस्तों यहां पर 75 पर आकर स्टे करेगा और ऊपर फिर जाएगा दोस्तों, यहां पर बहुत लंबा ट्रेंड चलने वाला है अब ट्रेंड का, इस चीज को आपको यहां समझ लेना चाहिए। अब दोस्तों यहां पर हुआ क्या है जरा वो सारी बातें मैं आपसे यहां पर डिस्कस कर लेता हूं। तो दोस्तों एक्चुअली आज की तारीख में Yes Bank में जो 10% के लगभग अपर सर्किट देखने के लिए मिल रहा है, उसका दोस्तों कारण यहां पर यह भी है क्योंकि यहां पर एक रिपोर्ट है जो बताती है कि Yes Bank जो है वो Upgrade होने वाला है मिड कैप से Large-Cap कैटेगरी में, जो कि दोस्तों यहां पर म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री जो बॉडी है वो इसको दोस्तों Large-Cap में रखने वाली है। इस तरीके की चीजें हमारे सामने आ रही है, तो ये चीज आपको दोस्तों यहां पर समझनी चाहिए। जहां पहले लोग Yes Bank को एक छोटू बैंक बोलने लगे थे दोस्तों, यहां पर अब आप खुद देख सकते हैं कि Yes Bank टर्न अराउंड हो चुका है, फंडामेंटल चेंज हो चुके हैं और दोस्तों दिन भर दिन Yes Bank में तेजी बनती जा रही है। अब चूंकि यहां पर और भी कई सारे स्टॉक है जिनको यहां पर Large-Cap में रखा जा सकता है, उनके भी नाम आपको यहां देखने के लिए मिलेंगे। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि आखिर यहां पर तेजी क्यों बन रही है।
अब दोस्तों यहाँ पर जो सबसे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि यहाँ पर दोस्तों जब से MSCI Index में Yes Bank को दोस्तों यहाँ पर इंक्लूड किया गया तब से दोस्तों यहाँ पर अच्छी खासी तेजी हमारे सामने बन रही है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो फंड्स आए हैं उन फंड्स के कारण Yes Bank में तेजी बन रही है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जब Large-Cap में भी Yes Bank आएगा तो आप खुद समझ सकते हैं कि यहाँ पर फंड क्यों आ रहे हैं। दोस्तों एक्चुअली यहाँ पर जो म्यूचुअल फंड्स होते हैं वो Large-Cap में अपना पैसा इन्वेस्ट करना पसंद करते हैं, वो भी एक ऐसा Large-Cap जो कि इतना चीप है और ऊपर से दोस्तों बैंक है, तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि यहाँ पर तेजी क्यों बन रही है। वहीं दोस्तों यहाँ पर कुछ चीजें ऐसी भी हैं जैसे कि दोस्तों कोविड नाइनटीन के चलते यहाँ पर जो रिटेल और स्मॉल बिजनेसेस हैं दोस्तों यहाँ पर इतना उमदा काम हुआ है कि वो आपको यहाँ समझना चाहिए। दोस्तों यहाँ पर तकरीबन साठ हजार करोड़ की जो बुक है इनकी, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि महज तीन सौ करोड़ के लगभग ही दोस्तों यहाँ पर अप्लाई किया गया है कोविड नाइनटीन के रिलेटेड। यानी कि जो रिस्ट्रक्चरिंग स्कीम है दोस्तों, यानी कि जो लोग यहाँ पर जिस तरीके से काम किया गया है कोविड नाइनटीन में, वहां पर दोस्तों इतने अच्छे तरीके से रिटेल और स्मॉल बिजनेस ने यहां पर Yes Bank को थाम के रखा हुआ है कि दोस्तों यहां पर जिस तरीके के हालात पहले कॉर्पोरेट हाउसेस की वजह से यहां पर पैदा हुए थे वो चीजें यहां पर पूरी तरीके से नल हो चुकी हैं रिटेल और स्मॉल बिजनेस के सही तरीके से काम करने की वजह से। यानी कि दोस्तों यहां पर ये जो बैंक है जो शिफ्ट हुआ है कॉर्पोरेट से सीधे तौर पर रिटेल में, दोस्तों उसका सीधे तौर पर आपको फायदा देखने के लिए मिल रहा है। जहां पर पहले ये अटकलें लगाए जा रहे थे कि कॉर्पोरेट में एक बड़ी ग्रोथ होती है और रिटेल में ग्रोथ नहीं होती है, तो दोस्तों यहां पर आप खुद समझ सकते हैं सर्कमस्टेंसेस किस तरीके से चेंज हो जाते हैं, किस तरीके से चीजें जो हैं वो चेंज होती हुई दिखाई पड़ती हैं। दोस्तों यहां पर रिटेल में ही इतने अच्छे तरीके से काम हुआ है कि यहां पर Yes Bank को अच्छी खासी ग्रोथ देखने के लिए मिल रही है। तो दोस्तों यहां पर ये सारी चीजों को आपको ऑब्जर्व करना चाहिए और समझना चाहिए। वहीं पर दोस्तों हमने और भी यहां पर कुछ न्यूज सुनी थी, क्योंकि यहां पर देखने में आ रहा था कि Yes Bank जो है पूरी तरीके से दो हज़ार तेईस तक जो इनका retail micro small medium enterprises वाला जो दोस्तों यहां पर काम है उसका उसको अगर आप देखेंगे तो तकरीबन ये सिक्सटी प्रतिशत के लगभग अपनी बुक जो है वो इनसे मेंटेन करेंगे दो हज़ार तेईस तक। तो दोस्तों आपको इन चीजों को समझना चाहिए कि Yes Bank किस तरीके से अपने आप को चेंज कर रहा है। डेफिनेटली सारे बैंक जो है वो कहीं ना कहीं धीरे धीरे रिटेल की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि दोस्तों यहां पर किसी भी तरीके के बैड लोन्स जो होते हैं दोस्तों वो बनते नहीं है ज्यादा, तो ये सारी चीजें काफी पॉजिटिव वर्क करती है। तो दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा कि Yes Bank में जो ये तेजी है वो दोस्तों ऐसे ही नहीं बन रही है, यहाँ पर फंडामेंटल्स बदल चुके हैं, इसी वजह से दोस्तों यहाँ पर इतने अच्छे टारगेट देखने के लिए मिल रहे हैं। मैंने आपको बहुत पहले ही ये टारगेट बताए थे अट्ठारह के और चौबीस के, और आप खुद देख लेना कि ये जल्द से जल्द अचीव होंगे। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो एक्सपर्ट है उनकी राय यहाँ पर यह है कि तकरीबन अड़तालीस के लगभग ये आपको देखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों आप खुद समझ सकते हैं कि यहाँ पर जब इस तरीके की तेजी दिखेगी तो वो रुकने के लिए नहीं दिखेगी दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर जो भी खरीदारी करता है वो पैसा खोने के लिए कभी भी नहीं करता। इस चीज को आपको यहाँ समझना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, इस साथ मैं वीडियो को यहीं पे खत्म करता हूँ। आपसे मिलूंगा मैं अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन है दोस्तों तो प्रेस कर दीजिए, आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लाइक कर दीजिए और फ्रेंड का ग्रुप में भूलिएगा। चलिए थैंक यू.